हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय श्री श्याम। ये देखिए, आज मैं आपको ये पोंचो बनाना सिखाऊंगी आठ नंबर के कान्हा जी के लिए। लेकिन उससे पहले मैंने ये कुछ डिफरेंट साइजेस के पोंचो जो है बना के रेडी रखे हैं, तो इन सभी का मेजरमेंट भी मैं आपको आज की वीडियो में बताऊंगी। तो प्लीज़ वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, ध्यान से देखिएगा ताकि आपको डिफरेंट डिफरेंट साइजेस के जो भी पोंचो आप बनाना चाहते हैं उनके सभी के मेजरमेंट और कितनी चेन लेनी है इन सब का पता चल सके। तो चलिए वीडियो को बनाना शुरू करते हैं। और इसमें जो है मैंने तीन कलर यूज़ किए हैं, येलो, रेड एंड ग्रीन। आप अपनी पसंद का जो भी कलर चाहें वो बना सकते हैं। और मैं आठ नंबर के जो कान्हा जी का पोंचो बना रही हूँ वो भी सेम इसी कलर का बनाऊंगी। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। तो मैं स्लिप नॉट लगा लेती हूँ और आठ नंबर के कान्हा जी के लिए यहाँ पे मैं थर्टी एट चेन ले रही हूँ। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने अड़तीस चेन ले ली है, यानी थर्टी एट चेन। और ये जो चेन आप बनाएंगे बिल्कुल इसको लूज हाथ से बनाइए, बिल्कुल भी इसको टाइट नहीं रखना है, नॉर्मल हाथ अपना रखिएगा। और इसको अब यहाँ से इस तरह से सीधा पकड़ के लास्ट वाली चेन में यहाँ पे इसको हम ज्वाइन कर देंगे। लास्ट वाली चेन में स्लिप स्टिच के साथ इसको ज्वाइन कर देना है और ये हमारे गले की जो चेन है वो रेडी हो गई है। अब यहाँ पे मैं पहले तीन की चेन बनाऊंगी जो कि हमारा फर्स्ट डबल Crosia काउंट होगा। फिर इसी चेन में जहाँ पे हमने इसको स्लिप स्टिच से ज्वाइन किया है एक डबल Crosia और बना लूंगी। तो ये हमारे पास दो हो गए। अब दो चेन लूंगी और फिर से इसी चेन में जहाँ पे हमने ये दो डबल Crosia बनाए हैं दो डबल Crosia और बना लूंगी। तो ये यहाँ पे हमारा वी स्टिच रेडी हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से दो डबल Crosia, दो चेन, दो डबल Crosia. अब इसके बाद अगली अट्ठारह चेन में हमने एक एक डबल Crosia बनाना है। हमने यहाँ पे टोटल थर्टी एट चेन ली है, तो इसको हम दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे नाइनटीन नाइनटीन में। अब ये एक चेन में हमने यहाँ पे बीस स्टिच बना लिया है, बाकी बचे नाइनटीन में से अठारह एटीन स्टिच, तो सब में हम एक एक डबल Crosia बना लेंगे। एक, दो, इस धागे को साथ साथ आप बीच में ले सकते हैं या फिर बाद में भी इसको ज्वाइन कर सकते हैं, छुपा सकते हैं अंदर। तीन, चार। तो इस तरह से पहले मैं यहाँ पे अठारह डबल Crosia बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे कोई भी चेन स्किप किए बिना अठारह डबल Crochet बना लिए हैं। अब फिर से ये हमारा यहाँ पे नाइनटीन्थ चेन आ गई है, इसमें भी हमने we stitch बना लेना है दो डबल Crosia के साथ, एक, फिर इसी चेन में दूसरा डबल Crosia, फिर दो चेन और फिर दो डबल Crosia सेम चेन में, इसी चेन में। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे भी चेन स्टिच है, सॉरी वी स्टिच है दो डबल Crochet के साथ। यहाँ पे अठारह डबल Crochet है, फिर नाइनटीन्थ डबल Crochet में हमने फिर से वी स्टिच बनाया है, दो डबल Crosia, दो चेन, दो डबल Crosia. और फिर से यहाँ पे हमारे पास अठारह चेन बची हैं, तो अठारह चेन में फिर से हम एक एक डबल Crosia बना लेंगे विदाउट एनी चेन स्किप किए हुए। तो ये देखिए इस तरह से यहाँ पे भी मैंने अठारह डबल Crochet बना लिए हैं और लास्ट में ये जो हमने यहाँ पे वी चेन वी स्टिच बनाया था, अब हमें इसको यहाँ पे ज्वाइन करना है। तो थोड़ा पास से आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए जो हमने यहाँ स्टार्टिंग में तीन की चेन बनाई थी, इसकी फर्स्ट, सेकंड और थर्ड चेन में हम Crosia को डाल के और इसको स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन कर देंगे। अब हमने यहाँ सेंटर से दोबारा वर्क अपना स्टार्ट करना है, तो पहले एक स्लिप स्टिच हम यहाँ लगाएंगे, एक यहाँ लगाएंगे और सेंटर में आ जाएंगे। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे एक स्लिप स्टिच बना दिया दोनों डबल Crosia के बीच में, फिर यहाँ सेंटर में भी हम एक स्लिप स्टिच बना के सेंटर में आ गए। अब ये देखिए मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ, इसको फोल्ड करके इस तरह से ये फर्स्ट जो रो है वो हमारे पोंचो की स्टार्ट हो गई है। अब इसको हम आगे आ, काम शुरू करेंगे। इसमें यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ, मैंने यहाँ पे थर्टी एट चेन ली है अकॉर्डिंग टू वूल। मेरी यहाँ पे तीन प्लाई की ऊन है, इसलिए अगर आपकी ऊन ज़्यादा पतली है तो आप यहाँ पे थर्टी एट की जगह फोर्टी भी ले सकते हैं चेन, और अगर आपकी ऊन मो, मोटी है तो आप थर्टी एट की बजाय थर्टी सिक्स भी कर सकते हैं। एक दो डबल Crochet आप अपने आप से एडजस्ट कर लीजिएगा। आप अपने लड्डू गोपाल जी को पहली रो बनाने के बाद पहना के देख लीजिए गले में इस तरह से कि उनको सही आ रही है या नहीं। अगर टाइट लगती है तो आप इसमें दो चेन एक्स्ट्रा बना लीजिए, और अगर लूज लगती है तो आप कम भी कर सकते हैं। पर मैंने जो पहले बनाया है तो उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता रही हूँ कि थर्टी एट चेन जो है बिल्कुल सही रहेगी। चलिए अब नेक्स्ट रो हम स्टार्ट कर लेते हैं।
फिर से हम यहाँ पे तीन की चेन बनाएंगे, सेंटर में है हम इस टाइम, और एक डबल Crosia और बना लेंगे, फिर दो चेन, फिर दो डबल Crosia. यानी हर रो में 20 स्टिच के ऊपर हमने 20 स्टिच ही बनाना है। अब यहाँ पे ये देखिए, ये जो हमने नीचे का 20 स्टिच बनाया था दो डबल Crosia के साथ, इसके सेंटर को हम नहीं छेड़ेंगे, इससे नेक्स्ट चेन में हम यहाँ पे डबल Crosia बनाएंगे और हमने ऊपर वाली चेन में नहीं बनाना है, नीचे बनाएंगे ऐसे। अगर आप कहें तो मैं इसको जूम करके दिखा देती हूँ आपको। ये देखिए, जो हमारी ये वी स्टिच के दो Crosia हैं, इनको नहीं बनाएंगे, यहाँ पे बनाएंगे। और इसमें भी ऊपर वाली जो चेन होती है उसको नहीं, नीचे से उठाएंगे ऐसे। और यहाँ पे हमने कोई भी चेन नहीं ली है, ये देखिए। फिर से इसी में ही हम एक और डबल Crosia बनाएंगे, तो ये दो हो गए हमारे पास। फिर नेक्स्ट चेन को स्किप करेंगे इन दोनों डबल Crosia के बीच में, उससे अगली में फिर से हम दो डबल Crosia बनाएंगे। और यहाँ हमने बीच में कोई भी चेन नहीं लिया है। फिर से इसको छोड़ देंगे, अगले में बनाएंगे दो डबल Crosia, फिर इसको छोड़ दिया, अगले में बनाया। तो ये देखिए, ये इस तरह से बन जाएगा। एक चेन हमने स्किप करनी है, अगली चेन में दो डबल Crosia बना लेने हैं। इस तरह से करते हुए हम अगले 20 स्टिच तक आ जाते हैं पहले, फिर मैं आपको बताती हूँ इसमें करना क्या है। ये देखिए, यहाँ पे हमारे पास 20 स्टिच आ गया, इसके भी दो डबल Crosia अभी हमने वर्क करना है। इससे पहले दो है, इसको स्किप करेंगे, यहाँ पे बनाएंगे। ये देखिए, अब ये 20 स्टिच के दो हमारे पास डबल Crosia बचे हैं, तो इसको बीच में से स्किप करके सीधा सेंटर में आ जाएंगे। कई बार क्या होता है कि हमारे पास जो हमने चैन ली है वो इवन नंबर में भी होती है, मतलब कि यहाँ पे भी हमें कई बार बनाना पड़ता है। जो हमारी ये 20 स्टिच है ना, इसके दो Crosia हमने बनाया, दो डबल Crosia, इसके बीच में भी हमें बनाना पड़ता है। काउंटिंग में कई बार ऐसा हो जाता है कि ये वाला जो हमारा ऊपर का डबल Crosia है वो यहाँ पे आ रहा है, दो दो चेन स्किप कर, एक एक चेन स्किप करने के बाद। तो इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप यहाँ पे बना लीजिए। नेक्स्ट में फिर यहाँ पे मत बनाइएगा, इस वाले वी स्टिच के बीच में नहीं बनाइएगा, यहाँ पे उसको बना लीजिएगा दूसरे वाले में, तो आपका ये बैलेंस हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे हमारे पूरे पूरे आ रहे हैं, ये देखिए एंड में दो डबल Crosia बचे हैं और इसमें हम बना लेंगे इस तरह से। फिर से दो चेन और दो डबल Crosia. तो ये भी स्टिच के ऊपर हमारा भी स्टिच आ गया। फिर से यहाँ पे हम एक चेन स्किप कर देंगे ये वाली, और नेक्स्ट में बनाएंगे दो डबल Crosia. फिर से एक चेन स्किप करेंगे, नेक्स्ट में दो डबल Crosia. तो इसी तरह से करते हुए सेकंड रो भी कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारी सेकंड रो भी कंप्लीट हो गई है और वी स्टिच पे हम पहुंच गए हैं। अब यहाँ पे हमारे जो तीन की चेन यानी फर्स्ट डबल Crosia हमने बनाया था, इसकी थर्ड चेन में Crochet को एंटर करेंगे और स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे। देखिए तो ये दो रो कंप्लीट हो गई है। चलिए थर्ड रो स्टार्ट करते हैं। फिर से हम यहाँ पे स्लिप स्टिच करते हुए हर चेन में और सेंटर में आ जाएंगे। दो स्लिप स्टिच हमने यहाँ करे। अब फिर से तीन की चेन बनाएंगे, एक और डबल Crosia बनाएंगे। इस तीन की चेन को फर्स्ट डबल Crosia काउंट करते हैं, दो चेन और फिर से दो डबल Crosia. ये देखिए वी स्टिच के ऊपर हमारा वी स्टिच ही चलता जा रहा है। फिर से वही पैटर्न करते हुए ये छोड़ देंगे, नेक्स्ट चेन में बनाएंगे दो डबल Crosia. फिर ये जो हमारा हमने ये दो डबल Crosia बनाए हैं इसके ऊपर इनको स्किप कर देंगे और यहाँ जो हमारे पास ये होल है इसमें बनाएंगे। बस अब आप ये ध्यान रखिए कि आपको हर होल में बनाते जाना है। जो भी हमारे दो दो का पेयर बना है इसके बीच में जो होल है इसमें हमें दो दो डबल Crosia बनाते जाना है इस तरह से। ये देखिए नेक्स्ट हमने ये वाला पेयर छोड़ दिया और इस होल में बनाएंगे। और एंड में जब हम यहाँ पे पहुंचेंगे तो इस वी स्टिच के ऊपर हमने वी स्टिच ही बनाना है। तो इसी तरह से हम ये अपना थर्ड राउंड भी कंप्लीट कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने इसकी थर्ड रो भी कंप्लीट कर ली है और मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ पास से। ये देखिए ये इस तरह से हमारे पास कुछ चेक आने लगा है, चेक की फॉर्म आने लगी है। ये देखिए यहाँ पे होल है, यहाँ पे होल है, फिर नेक्स्ट होल फिर इसके ऊपर आएगा, फिर इधर आएगा। तो इस तरह से चेक बनने लगा है। तो इसी तरह से करते हुए हम आठ नंबर के कान्हा जी के लिए, आठ नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए आठ रो कंप्लीट कर लेंगे। तीन मेरी रो कंप्लीट हो चुकी हैं, पांच रो मैं इसमें और बना लेती हूँ, फिर उसके बाद आपको दिखाऊंगी। सेम यही पैटर्न फॉलो करते हुए पांच रो और बना लेते हैं।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने यहाँ पे आठ रो कंप्लीट कर ली है और ये दोनों तरफ से कितना प्यारा लग रहा है, ब्यूटीफुल सा, बिल्कुल सिंपल और बिल्कुल इजी। आप Beginners अगर बनाना चाहें तो Beginners के लिए भी ये बहुत ही आसान सा है। तो ये हमारी आठ रो कंप्लीट हो गई है और मैंने यहाँ पे येलो थ्रेड जो है वो कट कर दिया है। अब मैं इसमें यहाँ पे ग्रीन कलर का वर्क करूँगी। ये यहाँ पे थ्रेड मैंने तोड़ दिया था, इसको हम साथ के साथ बुन लेंगे। और अब हमने क्या करना है, हर एक चेन में जितनी भी हमारे पास चेन है, हर चेन में हमें एक एक सिंगल Crosia बनाना है इस हरे रंग के साथ। अब वो आपकी मर्जी है, आप सिंगल बनाना चाहें सिंगल बना सकते हैं, हाफ डबल Crosia बनाना चाहें हाफ डबल Crosia बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सिंगल Crosia ही बना रही हूँ। और जो बीच में हमने we stitch बनाया था, इसमें भी हमने we stitch ही बनाना है। किस तरह से, पहले हमने बनाए थे दो डबल Crosia, दो चेन और फिर दो डबल Crosia. अब हम बनाएंगे सेंटर में दो सिंगल Crosia, एक चेन और फिर से दो सिंगल Crosia. तो चलिए शुरू करते हैं। मैं इसको यहाँ से स्टार्ट कर रही हूँ इस तरह से। ये मैंने यहाँ पे धागा स्टार्ट कर लिया है we stitch के फर्स्ट चेन में से। अब यहाँ पे देखिए we stitch आ गया हमारा। तो ये मैं आपको दिखा देती हूँ। पहले एक सिंगल Crosia, फिर दूसरा सिंगल Crosia, फिर एक चेन और फिर से दो सिंगल Crosia. ये we stitch में हमारा इस तरह से बनेगा। अब उसके बाद हमें कोई भी चेन स्किप नहीं करनी है। हर चेन में हम एक एक जो है सिंगल Crosia बनाते हुए इसको कंप्लीट कर लेंगे। ये वाले थ्रेड बीच में ही मैं बनाती जाऊंगी ताकि ये बीच में ही पक्के हो जाए। ये देखिए इस तरह से करते हुए मैं पहले यहाँ तक बना लेती हूँ, अगले we stitch तक, फिर दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से लेके हमने यहाँ तक ये पूरी कंप्लीट कर ली है रो। और अब यहाँ पे हमारे पास फिर से we stitch आ गया है। तो फिर से हमने क्या करना है, एक सिंगल Crosia, दो सिंगल Crosia, एक चेन और फिर से दो सिंगल Crosia we stitch के अंदर। अब बाकी की फिर से हम यहाँ पे पूरी कर लेते हैं ये रो, ऐसे ही हर एक चेन में एक एक सिंगल Crosia बना के। ये इस तरह से हमने रो कंप्लीट कर ली है। अब यहाँ पे जो हमने स्टार्टिंग में एक चेन बनाई थी, इसके साथ इसको हम स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे और थ्रेड को कर देंगे कट, क्योंकि अब हमारा इस थ्रेड का कोई काम नहीं है। बस अब हमने यहाँ पे लास्ट में बॉर्डर बनाना है रेड कलर के साथ। तो चलिए वो भी शुरू करते हैं।
ये देखिए यहाँ पे मैंने थ्रेड कट किया है तो यहीं से मैं स्टार्ट कर दूंगी इसको बनाना। कैसे करेंगे, पहले हम यहाँ पे नोट लगा लेते हैं धागे के साथ। देखिए इस तरह से यहाँ पे मैंने रेड कलर का थ्रेड जो है वो अटैच कर लिया है। अब यहाँ पे एक बारी और हम चेन बना लेंगे। नेक्स्ट रो, नेक्स्ट चेन में हमने एक और सिंगल Crosia करना है। तो ये हमारे पास दो सिंगल Crosia हो गए। थर्ड चेन में हमने फिर से एक बार सिंगल Crosia करना है पहले, इस तरह से। देखिए दो हमने सिंगल Crosia यहाँ पे बनाए, थर्ड में सिंगल Crosia बनाया। अब थर्ड चेन जो है हमारी, इसी में ही हमें काम करना है। इसमें हम एक डबल Crosia, दो डबल Crosia और तीन डबल Crosia, तीन डबल Crosia हमने बना लिए। देखिए एक बार मैं दोबारा से समझा देती हूँ। दो हमने सिंगल Crosia बनाने हैं अलग अलग चेन में। थर्ड में हमने पहले सिंगल Crosia बनाना है, उसके बाद उसी चेन में, थर्ड चेन में ही हमने तीन डबल Crosia बनाने हैं। और फिर हम नेक्स्ट जो हमारी चेन है उसको कर देंगे स्किप, एक चेन को स्किप करके उससे नेक्स्ट चेन में यानी सेकंड चेन में हमने इसको सिंगल Crosia से ज्वाइन कर देना है। इस तरह से ये हमारा एक सिंगल Crosia हो गया। नेक्स्ट चेन में फिर से हम एक सिंगल Crosia बनाएंगे, तो ये दो हो गए सिंगल Crosia. थर्ड चेन में पहले हम सिंगल Crosia बनाएंगे, फिर उसके बाद थर्ड चेन में ही, इसी चेन में ही तीन डबल Crosia बनाएंगे। पहले हमें थर्ड चेन में एक सिंगल Crosia बनाना है, फिर तीन डबल Crosia बनाने हैं। उसके बाद नेक्स्ट चेन स्किप करके इसमें हम इसको सेकंड वाली में ज्वाइन कर देंगे इस तरह से। और जो हम ज्वाइन करेंगे उसको हम फर्स्ट सिंगल Crosia काउंट करेंगे। एक नेक्स्ट चेन में फिर से एक सिंगल Crosia बनाएंगे, यानी दो हो गए। थर्ड में फिर एक सिंगल Crosia पहले और फिर तीन डबल Crosia, एक, दो, तीन। और ये हमें इसी चेन में बनाने हैं जिसमें हमने तीसरी बार सिंगल Crosia किया है। एक, दो और तीन। इसी चेन में थर्ड वाली में ही हमने पहले सिंगल Crosia बनाना है, फिर तीन डबल Crosia बनाने हैं। नेक्स्ट चेन हम स्किप कर देंगे, उससे अगली चेन में इसको अटैच कर देंगे ऐसे। फर्स्ट सिंगल Crosia इसको काउंट करना है, फिर सेकंड, फिर थर्ड। थर्ड में ही हमें तीन डबल Crosia फिर से बना लेने हैं।
चेन नहीं बदलनी है, इसी चेन में बनाना है जिसमें हमने थर्ड सिंगल Crosia बनाया है। ये देखिए तीन डबल Crosia हो गए। फिर इससे अगली चेन स्किप करेंगे और उससे नेक्स्ट चेन में फर्स्ट सिंगल Crosia बनाएंगे, फिर सेकंड, फिर थर्ड, और थर्ड चेन में हम बनाएंगे तीन बार डबल Crosia. फिर नेक्स्ट चेन स्किप कर देंगे, उससे अगली में हम इसको ज्वाइन करेंगे फर्स्ट Crosia के साथ। तो ये देखिए इस तरह से हमारा बॉर्डर बन जाएगा। चलिए मैं बॉर्डर आपको बना के दिखा देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमारा पोंचो जो है कंप्लीट हो चुका है आठ नंबर कान्हा जी के लिए, और बहुत ही प्यारा लग रहा है, बहुत ही ब्यूटीफुल सा है। इसमें अब हम डेकोरेशन करेंगे, आपकी मर्जी जैसे भी आप इसमें डेकोरेशन करना चाहें। आप चाहें तो एक फूल यहाँ पे सेंटर में लगा सकते हैं, या फिर यहाँ लगा सकते हैं, या फिर दोनों तरफ एक एक फ्लावर लगा सकते हैं। मैं इसमें जो फ्लावर लगा रही हूँ वो आपको बनाना सिखा दूंगी साथ ही इसी वीडियो में कि मैंने ये फ्लावर कैसे लगाया है। ये देखिए इस टाइप से मैंने फ्लावर लगाए हुए हैं। ये पफ स्टिच फ्लावर है, ये मैं आपको बनाना सिखा देती हूँ। मैंने अपने चैनल पे तीन चार तरह के फ्लावर्स की वीडियो अपलोड की हुई है, अगर आपको उनमें से कोई फ्लावर पसंद आता है तो आप वो भी बना सकते हैं। डेकोरेशन बिल्कुल आपके ऊपर डिपेंड है, आप जैसे भी चाहें वैसे कर सकते हैं। जो मैंने इसमें फ्लावर बनाया है चलिए वो आपको सिखा देती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने रेड कलर का थ्रेड ले लिया है और इसमें मैं एक यहाँ पे मैजिक नोट लगा रही हूँ। और अब इसमें हम फ्लावर बनाना शुरू करेंगे। तो पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ चार चेन और फिर इसी में से ये देखिए इसी होल में से हमें धागा निकालना है इस चार चेन के बराबर। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। छः बार मैंने धागा निकाल लिया है। अब यहाँ पे थ्रेड चढ़ा के इसको हम सब में से एक साथ निकाल लेंगे, ये देखिए। और इसको हम यहाँ पे एक सिंगल चेन Crosia बना के इसको हम टाइट कर देंगे। फिर से हम यहाँ पे चार की चेन बनाएंगे और इस होल में लाके ये देखिए मैजिक रिंग में लाके इसको ऐसे स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन कर देंगे। तो ये फ्लावर की हमारी फर्स्ट जो लीफ है वो बन गई है। फिर से हम इसी होल में ही ये देखिए इसी होल में हम चार चेन बनाएंगे और फिर से इस चेन के बराबर में हमने छह बार धागा लेना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और फिर थ्रेड लेके इन सब में से इकट्ठा निकाल देंगे ऐसे। फिर से हम यहाँ पे चार चेन लेंगे और इस होल में लाके इसको अटैच कर देंगे। तो ये इस तरह से दो लीफ बन गई हैं। ये वाला थ्रेड हम थोड़ा सा टाइट कर लेते हैं और इसी में ही एक बार फिर से चार चेन, ये देखिए इसी मैजिक रिंग में से फिर से हम छह बार धागा निकालेंगे। दो, तीन, चार, पाँच और छः। फिर सातवीं बार धागा लेके इन सब में से एक साथ निकाल देना है और यहाँ पे इसको नोट लगा देनी है। फिर से एक, दो, तीन, चार और इसी मैजिक रिंग में इसको ज्वाइन कर देंगे। तीन लीफ हो गई। फिर से एक, दो, तीन, चार, चार चेन और इसी रिंग में से, मैजिक रिंग में से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सातवीं बार धागा लेके सब में से निकाल के एक चेन बना के इसको पक्का कर देंगे। फिर एक, दो, तीन, चार और इसी मैजिक रिंग में ला के इसको अटैच कर देंगे स्लिप स्टिच के साथ। तो ये चार लीफ बन गई है। एक लीफ और मैं इसमें बना लेती हूँ। चार की चेन बनाई और फिर से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः बार धागा निकाला और सातवीं बार लेके सब में से इकट्ठा, दो, तीन, चार और फिर मैजिक रिंग में इसको स्लिप स्टिच से कर देंगे ज्वाइन। तो ये हमारी यहाँ पे पांच लीफ बन गई हैं। आपके ऊपर डिपेंड है, आप पांच बनाना चाहते हैं तो पांच बना सकते हैं, छः बनाना चाहते हैं तो छः लीफ बना सकते हैं। मैं यहाँ पे एक लीफ और बना रही हूँ। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। सातवीं बार धागा लेके सब में से एक साथ बाहर, फिर से चार की चेन और मैजिक रिंग में लाके इसको स्लिप स्टिच से ज्वाइन करेंगे और फिर एक चेन बना के धागे को कर देंगे कट।
ये जो पीछे हमारी स्टार्टिंग मैजिक रिंग का ये धागा, इसको खींच के इसको टाइट कर लेंगे। ये देखिए, ये हमारा यहाँ पे पफ फ्लावर बन के रेडी है। अब इसको आप चाहें तो यहाँ पे भी लगा सकते हैं, चाहे तो सेंटर में लगा सकते हैं या इस साइड, जैसे भी आपको ठीक लगे वैसे आप लगा सकते हैं। मैं इसको यहाँ साइड में लगा रही हूँ और फिर इसको हम यहाँ पे स्टिच करने के बाद सुई धागे से बीच में एक पर लगा देंगे। तो ये इतना काम मैं आपको करके इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ और साथ ही साथ आपको मेजरमेंट भी बताऊंगी अभी सभी साइजेस को बनाने के लिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारा सुंदर सा पोंचो बनके तैयार है 8 नंबर के कान्हा जी के लिए। और यहाँ पे ये देखिए, ये सबसे छोटा जो पोंचू है ये मैंने बनाया है 1 नंबर के कान्हा जी का, ये 2 नंबर के लिए है, ये 4 नंबर का है और ये है 5 नंबर का। मैं आपको इसके एक बार मेजरमेंट बता देती हूँ, इससे आपको आइडिया मिल सके कि आपके जो लड्डू गोपाल हैं उसके लिए आपको कितनी चेन लेनी है और कितना बड़ा बनाना है। तो ये देखिए, ये 1 नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए मैंने पोंचो बनाया है। इसमें कोई फ्लावर नहीं लगाया है क्योंकि ये बहुत ही छोटा सा है। अगर आप चाहें तो इसमें कोई स्टोन या फिर मोती लगा के इसको डेकोरेट कर सकते हैं, अदरवाइज ऐसे भी ये बहुत अच्छा लग रहा है। तो इसमें मैंने यहाँ पे जो है ये 1 नंबर के कान्हा जी के लिए मैंने यहाँ पे सोलह चेन ली है। 0 और 1 नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए सेम पोंचो आ जाएगा। आप इसमें 16 चेन लीजिए और 2 रो मैंने यहाँ पे येलो कलर की बनाई है, बाकी ये ग्रीन कलर की सिंगल चेन और ये डिजाइनिंग की है। तो 0 और 1 दोनों को ही ये परफेक्ट साइज आएगा। फिर भी अगर आप चाहें 0 नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए इससे छोटा बनाना तो आप इसमें जो मैंने 2 येलो कलर की रो डबल Crochet से बनाई है, इसमें से एक रो को आप हाफ डबल Crosia बना सकते हैं। चेन आपको इतनी ही लेनी पड़ेगी 16, ताकि पहनाने में मुश्किल ना हो। तो ये 0 और 1 के लिए था। 2 नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए मैंने यहाँ पे 18 चेन ली है। 18 चेन लेकर मैंने यहाँ पे 3 रो बनाई है और इसको मैंने फ्लावर के साथ डेकोरेट किया है। तो ये 2 नंबर का लड्डू गोपाल जी के लिए है 18 चेन वाला। 3 नंबर के लिए अगर आप बनाना चाहते हैं तो आप 20 चेन ले लीजिए, रो 3 ही बनाइएगा तो ये बिल्कुल परफेक्ट आएगा। ये है 4 नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए, इसमें मैंने 4 रो बनाई है और जो गले की चेन है वो 22 ली है। तो इस तरह से आप दो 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 चेन का फर्क डालते रहिए, जैसे भी आप बड़ा साइज बनाना चाहते हैं। 0 1 में 16, 2 में 18, 3 में 20, 4 में 22 और 5 में 24। 5 नंबर तक आपको दो दो जो चेन है उनका फर्क रखना है। रो आपकी बढ़ती जाएंगी। 0 1 में 2 रो है, सॉरी 0 और 1 में 2 रो है, 2 और 3 में 3 3 रो है। उसके बाद 4 नंबर के पोंचो में 4, 5 नंबर के पोंचो में 5। इसी तरह से 8 नंबर का जो पोंचू है उसमें हमने 8 जो डबल Crochet की रो है वो रखी है येलो कलर की।
पाँच नंबर के जो लड्डू गोपाल जी का हमने पोंचो बनाया है, इसमें मैंने चौबीस चेन रखी है, यानी पाँच नंबर तक आपको दो दो चेन इंक्रीज करनी है। इसके बाद अगर आप छः नंबर, सात नंबर, आठ नंबर यानी बड़े साइजेस के बनाना चाहते हैं तो आपको चेन का डिफरेंस चार चार का रखना होगा, क्योंकि साइज जो है वो आगे आगे बड़ा होता जाता है लड्डू गोपाल जी के सिर का, तो उसमें हम चार चार चेन का फ़र्क रखेंगे। ये देखिए पाँच नंबर में हमने चौबीस चेन ली। ऐसे अगर हमें छः नंबर का बनाना होता तो हम इसमें अट्ठाईस चेन लेते, सात नंबर के लिए बत्तीस और आठ नंबर के लिए थर्टी सिक्स। लेकिन मैंने यहाँ पे थर्टी एट रो ली है क्योंकि ये मेरी तीन प्लाई की ऊन है। दो जो हमारे चेन है उसको आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, पहना के आप देख लीजिए। इजीली लड्डू गोपाल जी के सिर पे से ये पोंचो उतर जाना चाहिए इस तरह से पहनाने के बाद। ठीक है जी। तो अगर आपको ये पोंचो बनाने का तरीका सबसे आसान लगा हो, सबसे सुंदर लगा हो, बिल्कुल देखिए आप देख सकते हैं बिल्कुल ही इजी है और कितना प्यारा लग रहा है। Beginners के लिए भी बहुत ही आसान है इसको बनाना। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि वो भी ये पोचो बनाना सीख सकें। और साथ के साथ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा समझाने का तरीका कैसा लगता है। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में इस पोंचो के कैप को लेके। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इस पोंचो के साथ की मैचिंग कैप बनाना सिखाऊंगी आठ नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।